इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप WhatsApp के notification को कैसे on करेंगे WhatsApp के notification को कैसे चालू करेंगे तो इस वीडियो को आप सुरू से last तक देखते रहिए तो देखिए आपको करना क्या है? WhatsApp को open कर लेना है और जब आप WhatsApp को open कर लेंगे तो उपर आपको दिखाई देगा 3.3. पे जब जाएंगे तो सबसे नीचे आपको दिखाई देगा settings की option और settings की option पे जब जाएंगे तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा notifications तो notifications पे जब जाएंगे तो यहाँ पर अगर आपका इस तरीके से off होगा तो यहाँ पे आपको इस notification को चालू कर देना है और 3.0 पे जा करके reset notification पे किलिक करके reset कर देना है पहली तरीका तो यह हुई और दूसरी तरीका क्या है कि आपको चले जाना है अपने mobile के settings में और settings में जब जाएंगे तो settings में जाने के बाद आपको इस तरीके से आना है और apps पे चले जाना है apps पे जब जाएंगे तो आपको जाना है manage apps पे और manage apps पे जब जाएंगे तो manage apps पे जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पे type करना है whatsapp तो जैसे आप यहाँ पर टैप करेंगे वर्टसअप तो वर्टसअप पर जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर नोटिफिकेशन स्वे यहाँ इस तरीके से अगर आफ होगा तो इसको इस तरीके से आउन कर देना है अपने वर्टसअप के नोटिफिकेशन को तो यह तरी येगा